नमस्कार दोस्तों 360 Degrees में आप सभी का स्वागत है। आ, आज मैं upi के बारे में एक न्यूज़ आई है उसके बारे में Analysis है। तो I think मैं दूसरी बार आज वीडियो पे आया हूँ एंड आगे से कोशिश रहेगी कि इसी तरीके से वीडियो से डायरेक्टली आपके साथ में इंटरेक्शन होता रहे। तो कल एक न्यूज़ आई है कि इंडियन गवर्नमेंट ने जो upi जो इनका पेमेंट ट्रांस ट्रांजैक्शन सिस्टम जो है इन लोगों का, जो काफ़ी पॉपुलर भी है, इसको अब इन्होंने NRIs और NRIs के लिए ओपन कर दिया है। और जो National Payments Corporation of India है, उसके हिसाब से अब जो NRIs हैं जितने भी, वो अपने इंटरनेशनल मोबाइल नंबर के ज़रिए भी upi पेमेंट कर पाएंगे। तो और उनको करना बस इतना सा होगा कि अपने जो एनआरओ अकाउंट्स हैं उन लोगों के, उनको ये upi पेमेंट करने के लिए उनको अपने nri nri accounts को upi से लिंक करना होगा और फिर वो अपने इंटरनेशनल नंबर्स के थ्रू ही पेमेंट आराम से कर पाएंगे, जो अभी इस समय पॉसिबल नहीं है। और इसके लिए जो नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन है उसने 30 अप्रैल की एक डेडलाइन दी है और 30 अप्रैल तक जितने भी पेमेंट पार्टनर्स हैं या जो भी इंटरमीडिएटरी बैंक्स या जो भी प्लेयर्स होंगे इसमें, उन सबको ये सारे अरेंजमेंट्स करने पड़ेंगे। और तीस अप्रैल से पहले मुझे लगता है कि ये सर्विस मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। अगर हम upi की बात करते हैं तो upi एक completely end to end Indian product है और कुछ ही साल इसको अभी शुरू किए हुए हुए हैं, लेकिन ये one of the biggest success है इंडियन टेक्नोलॉजी की, इंडियन टेक सेक्टर की, और फाइनेंशियल इंक्लूजन में इसका एक बहुत बड़ा हाथ है। और पिछले छः सालों के अंदर upi के ज़रिए होने वाले लेन देन में बहुत भारी उछाल आया है। अगर हम केवल दिसंबर महीने की बात करते हैं पिछले, तो उसमें 12 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का ट्रांजैक्शन upi के थ्रू हुआ है। तो ये एक बहुत बड़ा एक टेक रेवोल्यूशन थी इंडिया में, टेक एंड फाइनेंशियल रेवोल्यूशन कहूँगा। और अब इसमें NRIs को NRIs को जोड़ने का जो एक काम चल रहा है, तो वो एक बहुत बड़ी बहुत बड़ा एक स्टेप है और मुझे लगता है कि इससे NRIs को काफ़ी ज़्यादा सुविधा होगी। तो देखिए अभी क्या होता है, अभी जितने भी हमारे NRIs NRIs जो दोस्त हैं हमारे जो बाहर रहते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं, हर महीने अपना थोड़ा बहुत पैसा वो इंडिया भी भेजते हैं, जिसको हम रेमिटेंस भी बोलते हैं। तो अभी क्या होता है कि वो डायरेक्टली पैसा नहीं भेज सकते, वो अपने उनके जो एन आर ओज अकाउंट्स हैं, नॉन रेजिडेंट ऑर्डिनरी अकाउंट इसको हम बोलते हैं, उसके थ्रू ही वो पैसा भेज सकते हैं। लेकिन उस पैसे को भेजने के लिए कुछ दो तीन तरीके हैं जिनके थ्रू वो पैसा भेजा जा सकता है। सबसे पहले तो आपका वायर ट्रांसफ़र है, जिसको हम बैंक ट्रांसफ़र भी बोलते हैं। तो वो लोग अपने अकाउंट से <clears throat> विदेश में जो भी उनका अकाउंट है वहाँ से एक वायर ट्रांसफ़र अपने इंडियन अकाउंट में कर सकते हैं। लेकिन उसमें एक तो फोर्टी एट आवर्स का टाइम लगता है, दूसरा उसमें जो उनके सर्विस चार्जेस हैं, सर्विस चार्जेस काफ़ी हाई होते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी एक अच्छा खासा अमाउंट कट जाता है उनका। और इसके अलावा आपकी मनी ट्रांसफ़र कंपनी है, जैसे आपकी वेस्टर्न यूनियन है, आपका यूएई एक्सचेंज है, ट्रांसफ़र वाइज करके कंपनी है। तो ये कंपनी भी आपके वायर ट्रांसफ़र करवाती हैं। आप कहीं से भी विदेश में बैठे हुए आप इंडिया में अपने अकाउंट्स में पैसा डाल सकते हैं। लेकिन अगेन इसमें भी आपका जो एक ट्रांसमि ट्रांजैक्शन कॉस्ट या जिसको हम सर्विस चार्ज भी कह सकते हैं या कमीशन भी बोल सकते हैं, तो वो इसमें अच्छा खासा लगता है। और यही रीज़न है कि जो भी अमाउंट ट्रांसफ़र होने वाला होता है उसका एक काफ़ी काफ़ी सब्सटेंशियल एक अमाउंट उसके अंदर आपका कमीशन में चला जाता है। तो बहुत बहुत मतलब दिल दुखता होगा nri NRIs का जब वो पैसा अपना ट्रांसफ़र करते हैं। और और समझने वाली बात है। और तीसरा है आपका ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम्स। तो पेपैल हो गया आपका, आपका स्क्रिल है, पेयोनियर है, पेज़ै करके है एक सिस्टम है, डोला है। तो ये काफ़ी सारे सिस्टम्स अवेलेबल हैं, लेकिन इनमें क्या रहता है, एक तो आपका कमीशन चार्जेस काफ़ी ज़्यादा हाई हैं, दूसरा ये सबसे पहले उस करेंसी को इंडियन करेंसी में ट्रांस ट्रांसमिट करते हैं, मतलब कन्वर्ट करते हैं, तो कन्वर्जन चार्जेस भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं, जिसकी वजह से जो भी पैसा ट्रांसफ़र होता है उसका एक बड़ा हिस्सा कन्वर्जन में और इसमें ट्रांजैक्शन फ़ीस में चला जाता है। तो अभी जो ये सिस्टम आ रहा है इसकी वजह से क्या रहेगा कि जो हमारे नॉन रेजिडेंट इंडियंस हैं अपने, या एन आर ईज़ भी हैं, एन आर ओज़ भी हैं, तो उनके लिए पैसा ट्रांसफ़र करना बहुत ईजी होगा। और इससे मुझे जो लगता है काफ़ी बचत भी होगी उन लोगों को, और ये बचत जो है ये कई बिलियन डॉलर्स की रहेगी, कई बिलियन डॉलर्स की रहेगी, क्योंकि जितना भी अमाउंट जाता है, अगर आप मान के चलिए दस परसेंट भी अगर इनका टैक्स ट्रांजैक्शन में या फिर कन्वर्जन में चला जाता है तो that is a huge amount. India में हर साल अभी 2022 के अंदर 100 बिलियन डॉलर से ज़्यादा का रेमिटेंस आया है। तो आप उस हिसाब से अगर आप सोच के चलिए, अगर आपका पाँच परसेंट भी चला जाता है या दस परसेंट भी चला जाता है ट्रांसमिशन फीस या कन्वर्जन चार्जेस के ऊपर, तो that is a huge amount. पाँच से दस billion dollar is not a small thing. तो ये पैसा उनका बचेगा। यूपीआई अभी फ्री है, आ, हो सकता है आगे चल के इसमें कुछ छोटे मोटे चार्जेस आए, but that will be very nominal, बहुत ज़्यादा चार्जेस नहीं होंगे। तो आ, मेरा मानना है कि ये बहुत अच्छा स्टेप है और NRIs के लिए बहुत अच्छी बात है। वो अब ज़्यादा पैसा भेज भेज पाएंगे इंडिया, और मेन बात है कि जितना पैसा भेजना चाहेंगे भेजेंगे, और बीच में कोई कमीशन वगैरह नहीं देना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा स्टेप है और इसकी तारीफ़ करनी चाहिए। और I am sure कि अभी ये केवल दस देशों के अंदर है, लेकिन धीरे धीरे यूपीआई और रुपे कार्ड का जो हमारा नेटवर्क है वो फैलेगा और आने वाले पाँच सात सालों के अंदर हो सकता है कि ये जो सिस्टम है हमारा, ये मास्टर कार्ड और वीज़ा जैसे जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पेमेंट सिस्टम्स हैं उनको अच्छी खासी कड़ी टक्कर देगा विदेशों में। इंडिया में तो हम लोग हरा ही चुके हैं इनको, लेकिन विदेशों के अंदर काफ़ी अच्छी टक्कर देगा। तो ये वीडियो आज केवल इसी जानकारी के लिए। अब मैं ऐसे ही इम्प्रॉम्प्टू कुछ ना कुछ वीडियोस बनाता रहूँगा, डायरेक्टली आपसे इंटरेक्ट करता रहूँगा। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इसको शेयर भी कीजिए। Thank you so much for watching, take care, bye bye.